हेलो माई दियर स्टुडेंट्स देखो सुबह सुबह ठंडा में तुम्हारे लिए बैटे हुए हैं और रिविजन के लिए सोच रहे हैं कि थरो निम्रिकल इंटिगेशन का रिविजन करा दें यह वीडियो वह सभी स्टुडेंट के लिए है जो साल भर किताब तो पढ़ता करना चाहिए इसलिए तुम लोग सुझ रहा होगा कि सरे निम्रिकल में पर क्यों वीडियो डार रहे हैं कि ऐसे सुडेंट जो साल भर भी नहीं पढ़ा है और यह निम्रिकल में ठीक ठाक तो कम से कम वह फिल नहीं करेगा इसलिए हम उसके बाद भी हम रिविजन करा देते कि कैसे हैं कैसे उसको तुम र्खा जाए तो हम एक एक्जाम्पल देकर समझाते हैं मालों हमको इविलूएट करना है कश करना है नाईन और वन बाइट इसको एविलेट करना है अब हम देखेंगे कि सबसे पहले द किस मेथड से करना है तो मालो हमको पूछा गया है ट्रेपजाइडल मेथड से करना है ट्रेपजाइडल मेथड से करना है तो यह जो इंटर्वल है इसको हम कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे सबसे पहला काम यह है तो इस पर ट्रेपजाइडल मतरफ पर कोई रिस्टिक्शन नहीं है और इवन को रिस्टिक्शन नहीं है अपना सुभीदा के अनुसार करना है सबसे पहले यह 9-1 को बाट देना है जितना पार्ट में चाहो और में इव 8 by 8 और यह हो जाएगा 1 एही हुआ h यह हुआ h पहला काम अगर यह ट्रेपजाइडल रूल नहीं रहता यह रहता सिंसंस वंधार टूल Simpsons 1 3rd rule रहता तब हम क्या करते हैं तब इसमें restriction है कि इसको बराबर हम even में ही बाटना है even में ही पाटना है यहीं 2 के multiple में बाटना है इसको हम 9 minus 1 by 2 कर सकते हैं 9 minus 1 by 4 कर सकते हैं 9 minus 1 by 6 कर सकते हैं 9 minus 1 by 8 कर सकते हैं 2 के multiple में जो सुविधा हो जैसे हम इसी को लिए तो 9 minus 1 by 8 equal to 1 यह हो गया h तिये हुआ Simpson 1 3rd rule पहले यही दो rule रहता है कभी कभी क्या होता है कि h दिया हुआ रहता है h दिया हुआ रहता है मालो h दिया हुआ है 1 तो क्या करते हैं कि हम 1 पहले 1 लेते हैं x कभेलो फिर 1 में 1 जोडते हैं जोडते जोडते जब 9 हो जाता तब बंद करते हैं खर हम बता रहे हैं उसको तो सबसे पहला काम हुआ है कि हम division कैसे करेंगे फिर एक बार बोलते हैं division करने के लिए यह चाहे तो दिया हुआ रहता है कि इसको 10 division में बाठ कर करो चाहे 8 division में बाठ कर करो दिया हुआ रहता है कभी कभी division नहीं दिया हुआ रहता है h दिया हुआ रहता है मालो h equal to 1 है h equal to kuch है तो h दिया हुआ रहता है कभी कभी कुछ भी नहीं दिया हुआ रहता है तो यह तीनों कंडिशन हमको ध्यान रखना है हम यह मानकर चलते हैं कुछ भी नहीं दिया हुआ तो कैसे खरेंगे तो देखो यह तो पहला काम हुआ एच निकाल लिए एच के बाद दूसरा काम रहता है कि टेबल कैसे बनाए त का मतलब हुआ यह one by one plus x हो गया यह हो गया य का वहलू और ध्यांदो बहुत गल्ती करता है यह ओन को छोड़ते हैं यही से लना है बार बार बहलते हैं जो लोवर लिमीट है एकस का वैलू वहां से सुरू करना है तो लोवल लिमीट हम one से सुरूक किये हमारे एक्स बराबर है वान बाइज वान प्लस अब वान देए तो यह हो गया वान वान टु फिर इस वन में एच जोड़ देना है तो अब यह हो गया तो ब्लट टो और एक वान थ्री तो वान बाइज हो घ्री चलो, अब 2 में फिर एक जोड़ देना है, तो 3 हो गया, 314, 1 by 4, उसके बाद 4 लेना है, 415, 1 by 5, 5 लेना है, एक 11 जोड़ते जा रहे हैं, तो यह हो जागा 1 by 6, 6 लेना है, तो यह हो जागा 1 by 7, 7 लेना है, तो 1 by 8, और लास्ट में, साथ में फिर H1 जोड़ देंगे, तो यह हो जागा 8, तो यह हो जागा 1 by 9, और फाइनली, जब 9 पहुंच जाए तो हम बंद कर देना है, 9 तो यह हो जागा 1 by 10, जब उपर वाला आ गया, तो हम इसको बना जेंगे, तो यह हो गया पहला step, यह हो गया दूसरा step, तिसरा step में हमको formula लिखते ना है, जैसे मालना हमको trapezoidal से निकालना हो, अगर हमको trapezoidal से निकालना हो, trapezoidal rule से निकालना हो, तो क्या करेंगे, देखो, trapezoidal rule निकालने का formula थोड़ा से याद कर लो, यह है, X, मालो, हाँ, एक चीज़ और ध्यान देना, यह सब को लिख लेना, यहाँ पर इसको लिख देना Y0, Y1, Y2, Y3, Y4, Y5, Y6, Y7, Y8, इस से क्या होगा, कि फर्मुला को लिखने में आसान होगा तो देखो, मालो, हमको X0 से Xn, Xn, Ydx, निकालना है हमारे केस में है, 1 से 9, 1 by 1 plus x, dx है तो फर्मुला क्या होगा? देखो, टेपजेटर्ल में पहला है कि H लिख देना है, नीचे 2 लिख देना है, H by 2, चलो H by 2 लिख दिए, अब क्या करते हैं? दोनों इंट पॉइंट को एक साथ लिखना है, इसको और इसको लास्ट में दोनों इंट पॉइंट को एक साथ लिखना है, एनी यहां पर लिख देना है वाई नॉट और यह हो गया वाई 8 इसको हमको एक साथ लिखना है प्लस जो बचा उसको ट्वाइस कर दना है बचा मतलब यह हो गया वाई 1 वाई 2 वाई 3 वाई 4 वाई 5 वाई 6 वाई 7 वाई 8 तो पहले ले चुके हैं बस उसको बंद कर दो तो यह हो गया फॉर्मला फिर अब बार बोलते हैं बाहर में होता है यहां पर रखना है दोनों ही पॉइंट एक वाई नॉट और एक वाई 8 दोनों ही पॉइंट को एक साथ रख लिए बाकी जितना भी बचा है उसको ट् वाई नॉट का भैल है तो इसको हाप रखो वाई 8 का भैल बाइक टेन है नॉट वाई 10 रखो प्लस ट्वाइस कर दो और जितना भैलू उसके बीच में बचा है जैसे 1 बाई 3 प्लस 1 बाई 4 प्लस 1 बाई 5 प्लस 1 by 6 plus 1 by 7 plus 1 by 8 plus 1 by 9 यहीं तक क्योंकि 1 by 10 हम पहले ले चुके हैं अब इसको calculation कर लेना यह तुहां result आ जागा temperature rule से solve हो करके result आ जागा अब देखते हैं इसी problem को Simpson 130 rule से कैसे बनाए अच्छा अब देखो Simpson 130 rule से same problem को कैसे solve करते हैं मालों यह है 1 से 9 1 by same problem है 1 plus x dx यहां पर ध्यान देना यह जो interval है इसका division करना है वो event में करना है event में करना है इसका मतलब यह हुआ कि 9 minus 1 by 2 कर सकते हैं दो पार्ट में बाढ़ सकते हैं यह इसको हम चार पार्ट में बाढ़ सकते हैं यह हम इसको छो पार्ट में बाढ़ सकते हैं यह इसको हम आठ पार्ट में बाढ़ सकते हैं यह सब होगा H, यह सब क्या होगा, H कहलाएगा अपना सुविदा के अनुसर लेकिन बार-बार बोलते हैं, इसको even पार्ट में बाठते हैं, तो हम इसको 8 पार्ट में बाठते हैं, सुविदा होगा तो यह H बराबर हो गया हमारा 1, H बराबर हो गया 1 तो यह पहला पॉइंट हो गया ध्यान देना कि कैसे division हम क्या करते हैं कैसे करते हैं, अब हमको बताना है कि इसका हम formula कैसे लिखते हैं formula कैसे लिखते हैं, तो देखो formula लिखने का तरीका यह हम बता देते हैं माल लो, हमको यहां से 1 से 9 1 by 1 plus x dx के integration करना है तो Simpson 1 3rd rule में h by 3 को बाहर रखते हैं तो तुरंत formula याद हो जाएगा क्योंकि कल परिच्छा है इसलिए तुरंत याद हो जाना चाहिए हम क्या करते हैं, दोनो in point को यहां पर लिखते हैं यानि why not और y8, तो दोनो in point को एक साथ रखते हैं इसके बाद twice के साथ जितना even वाला है वो twice के साथ रखते हैं जैसे इसके बीच में यानि why not और y8 के बीच में जितना even वाला है वो twice के साथ रखते हैं तो अब यह बच जाएगा हो जाएगा y2, y4, y6 क्योंकि white नहीं लेते हैं white यहां ले लिया है तो इसको बंद कर देते हैं इसके बाद जो बचा उसको हम 4 टाइम निख लेते हैं 4 टाइम का मतलब क्या बचा अब इसमें y1 y3 y5 और y7 यह बचा अब इसको हम बंद कर देते हैं अब हम सब का भेलू पूट कर दें h बराबर 1 है तो यह हो गया 1 by 3 उसके बाद देखो why not why not का भेलू है 1 by 2 y8 का भेलू है 1 by 10 तो इसको एक साथ रख दियें उसके बाद twice y2 इवर वाला सब है y2 का भेलू है 1 by 4 फिर y4 y4 का भेलू है 1 by 6 फिर y6 y6 का भेलू है 1 by 8 उसको बंद कर दो plus four time four time y1 y1 का भेलू है 1 by 3 y3 y3 के भेलू है 1 by 5 उसके बाद है y5 y5 का भेलू है 1 by 7 और last में y7 y7 का भेलू है 1 by 9 1 by 9 बस अब इसको तुम्हारा काम है यह सब क्याल्कूलेशन कर लो क्यों जोड़ दो जोड़ देगा तो यह भेलू आ जागा यही हो गया integration from 1 to 9 1 by 1 plus x dx का Simpson one third rule से अब इस calculation तुम लोग कर लेना अब हम बताते हैं वेडल्स रूल में क्या दिक्यत है वेडल्स रूल में कैसे हम डिवाइट करते हैं इंटर्वाल को अब देखो वेडल्स रूल से कैसे हम लोग numerically integration करते हैं मानलो हमको x0 से xn ydx का integration करना है quidals rule से तो ध्यान देना इसमें जो हम interval को बाटेंगे वो 6 के multiple में होना चाहिए चाहे तो 6 part में हो चाहे 12 part में हो चाहे 18 part में हो तो आसान होता है चाहे तो 6 part में या 12 part में अगर हम इसको 6 part में बाटते हैं एनी xn minus x0 by 6 तो यह होगा और इसका formula यह है 3 h by 10 आता है बाहर में याद रखना और y0 और y6 को एक साथ रखते हैं प्लस मतलब दोनों छोर को एक साथ रखते हैं और 5 time y1 plus y5 और यह देखो y2 y4 दोनों even एक साथ ध्यान देना यह याद रखना अगर हम इसको 12 part में बाटते हैं तो xn minus x0 इसको 12 से divide करतेंगे यह होगा और 12 part के लिए यह formula हुआ इसको बार बार बोलते हैं इस formula को थोड़ा सा ध्यान देना यह pattern में है नहीं इसलिए इस formula को याद रखना अब देखो मालने एक्जांपल है 0 से 6 dx by 1 plus x2 को widels rule से बनना है तो बनना है तो हम क्या करते हैं कि यह 0 6 minus 0 को सबसे आसान तरिका यह है 6 part में बाट दें 12 part में बाट सकते हैं लेकि 6 part में बाट दें तो यह 6 part में बाट दियें 6 minus 0 by 6 equal to 1 इसको हम बाट लेते हैं तो h बराबर हो जाएगा 6 minus 0 6 part में बाट लेते हैं by 6 यह हो गया 1 हम 12 part में बाट सकते हैं लेकिन बार बार ध्यांदना 6 के multiple होगा 6 part के लिए फर्मुला है और 12 part के लिए फर्मुला है अब यह है कि x और यह है function अब देखो x का value हम लोग क्या करते हैं यह lower limit वाला value को शुरूब में रख देते हैं उसके बाद h जोडते जाते हैं 0 plus 1 तो 1 दिया फिर जोडते गया जोडते गया तब तक जोडते जाते हैं जब तक upper limit नहीं आजाए upper limit आजाए हम बंद कर देंगे अब यह 0 का value x के जगा पर इस function में रखेंगे function change हो सकता है function थोड़ा complicated function रख सकता है लेकिन वो तो calculator से calculation करना तुमको कोई दीकप नहीं होना चाहिए method यहीं रहगा के वल function change होगा तो 0 देंगे तो जो value आएगा function होगा 1 पर function का value निकलेंगे सब value लिख करके हम formula 1 का use करतेंगे थोड़ा calculation कर लेंगे और यह तुम्हारा इस तरह से result आजागा इसमें बहुत कुछ सोचने की बात नहीं कि और एक ठो formula याद रखना और एक बार बोलते हैं यह 6 के multiple में इसको division करना Thank you very much